सब्सक्राइब करें अपने चैनल IGNOU Learning Center को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट IGNOU रिलेटेड इंफॉर्मेशन और स्टडी मटेरियल सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome to your channel IGNOU Learning Center. जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने FST 1 की MCQ one liners की सीरीज स्टार्ट कर दी है, जिसका कि ये part-8 video है। अगर आपने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन दबाकर या नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप हमारे पिछले के सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए देखते हैं कि इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम जो देखेंगे वो देखेंगे इकाई 14 और इकाई 15 के मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQ questions और उनके आंसर्स को। तो चैप्टर 14 है पारिस्थितिक तंत्र, जिसके अंदर हम देखने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हैं वो हैं पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण, पारिस्थितिक तंत्र, पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न प्राणी और उनकी पारिस्थितिकीय भूमिकाएं, आहार श्रृंखला, आहार जाल, पारिस्थितिक तंत्र से ऊर्जा का प्रवाह, पारिस्थितिक तंत्र में पदार्थों का चक्र, नाइट्रोजन चक्र, कार्बन चक्र, जल चक्र, पृथ्वी के पारिस्थितिक तंत्र में अंतःक्रिया। तो इन सबको हम चैप्टर 14 में देखेंगे। इसके अलावा हम चैप्टर 15 भी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है पर्यावरण के घटक। तो इसके अंतर्गत जो टॉपिक्स आते हैं वो हैं महासागर, महासागरों की कुछ भौतिक विशेषताएं, महासागरों में जीवन, महासागरों और तटों में पारिस्थितिकीय संकट, वायुमंडल, वायुमंडल के लक्षण, वायुमंडल में जीवन, पारिस्थितिकीय संकट, वन, वनों की कुछ विशेषताएं, वनों में जीवन, पारिस्थितिकीय संकट। तो इन सब टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको IGNOU से रिलेटेड सारे स्टडी मटेरियल और जानकारी आपको प्रोवाइड की जाती है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। तो चलिए चैप्टर्स को शुरू करते हैं, जो कि है पारिस्थितिक तंत्र और पर्यावरण। पर्यावरण से रिलेटेड मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है, जो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQ questions के उसमें कराया है, जो आपके एग्जाम में एक सैम्पल क्वेश्चन की तरह है कि उस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवों और उनके पर्यावरण के बीच संबंधों का अध्ययन करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उस विज्ञान को पारिस्थितिकी कहते हैं, जिसमें जीवों और उसके पर्यावरण के बीच संबंधों का अध्ययन किया जाता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, पर्यावरण के दो घटक कौन कौन से हैं? तो पर्यावरण के दो घटक हैं, जैविक और अजैविक घटक।
अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र के प्राणियों को कितने श्रेणियों में बांटा गया है? तो पारिस्थितिक तंत्र में प्राणियों को 3 श्रेणियों में बांटा गया है, जो कि हैं उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। अगला प्रश्न, पृथ्वी पर सभी जीवों के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये आपको पता होना चाहिए कि पृथ्वी पर जीवन का मुख्य स्रोत, ऊर्जा के लिए जीवों का मुख्य स्रोत सूर्य है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण के मूल तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रकाश संश्लेषण के मूल तत्व जो हैं वो सूर्य का प्रकाश जो ऊर्जा का रूप है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल है। अगला क्वेश्चन, हरे पौधे किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो हरे पौधे उत्पादक के श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो पारिस्थितिक तंत्र के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य का प्रकाश है। जीवों के लिए भी ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है और पारिस्थितिक तंत्र में भी ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य का प्रकाश ही है। अगला प्रश्न, पारिस्थितिक तंत्र ऊर्जा का प्रवाह कैसी प्रक्रिया है? पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो कैसे होता है, कैसी प्रक्रिया है? तो वो एक तरफा होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश किनसे होता है? तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश उत्पादकों से होता है। अगला प्रश्न, पर्यावरण के 3 घटक कौन कौन से हैं? तो पर्यावरण के 3 घटक जो हैं वो महासागर, वायुमंडल और वन है। पर्यावरण के घटक हैं यहाँ पर। पर्यावरण के 3 घटक जो हैं वो महासागर, वायुमंडल और वन है। अगला प्रश्न, कुछ जीव अपना स्वयं का प्रकाश उत्पन्न करते हैं, उन जीवों को क्या कहा जाता है? तो उस प्रक्रिया को जो कहा जाता है जीव संदीप्ति कहा जाता है, बायोल्यूमिनेंस। अगला प्रश्न, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग में महासागर हैं? तो आपको पता होगा कि पृथ्वी के 70% भाग में महासागर है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल समुद्र की सतह पर कितना दाब डालता है? तो वायुमंडल जो है वो समुद्र की सतह पर 1 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर का दबाव डालता है, जिसे एक वायुमंडलीय दाब भी कहते हैं, और इसका मात्रक होता है 1 पास्कल। 1 पास्कल के इक्विवेलेंट होता है ये 1 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, पृथ्वी का सबसे बड़ा और सबसे घने पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? तो पृथ्वी का सबसे बड़ा और सबसे घने पारिस्थितिक तंत्र है वो महासागर है। अगला प्रश्न, समुद्र में पाए जाने वाले जीवों की मात्रा और प्रकार को नियंत्रित करने वाले प्रमुख कारक कौन कौन से हैं? तो समुद्र में पाए जाने वाले जीवों की मात्रा और उनकी प्रकार को नियंत्रित करने वाले जो कारक हैं वो हैं ऊर्जा और पोषक पदार्थ, इन्हीं से वो नियंत्रित होते हैं।
वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह के वीडियो आपके लिए लाते रहने के लिए। तो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। कौन सी घटना गहरे जल से खनिजों और आवश्यक पदार्थों को सतह पर लाता है? तो उस घटना को क्या कहते हैं जो गहरे जल से खनिजों और आवश्यक पदार्थों को सतह पर लाता है? तो इस प्रक्रिया को उत्प्रवाह कहते हैं, उत्प्रवाह। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उष्ण तथा नम वन में पाए जाने वाले पौधे हैं। उष्ण तथा नम वनों में पाए जाने वाले जो पौधे हैं वो हैं ऑर्किड, ब्रोमोलियड। अगला क्वेश्चन, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो चिपको आंदोलन जो है वो वनों के संरक्षण से संबंधित है। चिपको आंदोलन के बारे में और भी डिटेल से मैंने एक दूसरी वीडियो में डिस्कस किया है, जिसमें मैंने पर्यावरण से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs को, उसमें मैंने पर्यावरण से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ को डिस्कस किया है और उनको आपको बताया है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें, वो आपके एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगी। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दे दिया है, तो आप उसे एक बार चेकआउट ज़रूर कर लें। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, छद्मावरण क्या है? छद्मावरण पूछा जा सकता है कि ये क्या है। तो छद्मावरण जो है वो जीवों की एक सुरक्षात्मक नीति है जिसमें वे अपने परिवेश से मेल खाता हुआ रंग और आकार अपना लेते हैं। जैसे जो जीव है वो परिवेश में अपने वातावरण के अनुसार अपने रंग को चेंज कर लेते हैं, उसी को छद्मावरण कहा जाता है। जैसे गिरगिट जो है वो घासों में अपना रंग घास की तरह बदलकर उसमें खुद को छुपा लेता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है देखते हैं। तो अगला प्रश्न जो है, किसी विशेष क्षेत्र में सभी अथवा कुछ चुने हुए जीव समूहों का कुल भार क्या कहलाता है? तो किसी विशेष क्षेत्र में सभी तथा कुछ चुने हुए जीवों समूहों का कुल भार जो है उसे हम जीव भार कहते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो सीरीज़ कैसी लग रही है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और आप एक सप्ताह में कितने चैप्टर्स चाहते हैं ये आप बताएं, क्योंकि दोस्तों आप ये भी ध्यान रखें क्योंकि इन नोट्स को बनाने के लिए मुझे सारे चैप्टर्स को डीपली स्टडी करना पड़ता है, फिर उनसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को छांट कर आपके लिए लेकर आना पड़ता है, तो इसमें मुझे टाइम लगती है। इसलिए मैं एक सप्ताह में 2 वीडियो सीरीज़ आपके लिए लाता हूँ जिसमें मैं टोटल 4 चैप्टर्स को कवर करता हूँ। तो आप पेशेंस बनाए रखें, आपको एक हफ्ते में 2 वीडियो मिलेगी। और आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले आगे इस वीडियो सीरीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए। और आप इसमें क्या करेक्शन चाहते हैं और आपको ये वीडियो कैसी लग रही है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो बस इतना ही कहकर मैं अंत करता हूँ वीडियो को। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।